हेलो दोस्तों, I am C A Praveen Golchha, मैं Excel Educational Institute से। आज हमारे साथ तीन स्टूडेंट्स हैं जो मई 24 CA-Inter का जो रिजल्ट आया और ये तीनों बच्चे Direct Entry के थ्रू CA-Inter में आए और इन्होंने फर्स्ट Attempt में बोथ ग्रुप क्लियर किया है। तो बेटा आप सबको तीनों को बहुत बहुत बधाई हो।
Thank you sir.
Thank you so much sir.
और आ, मैं देख रहा हूँ कुलदीप आ, कुलदीप वर्मा, आप दुर्ग छत्तीसगढ़ से, इसके बाद में कुमार राहुल उड़ीसा से और राहुल तायल बिहार से। तो बेटा बहुत बहुत आप लोग को बधाई हो। आ, हम लोग सुनते थे कि जो ट्वेल्थ के बाद सीए में बच्चे लोग फोकस करते हैं उनके लिए इजी रूट रहता है, लेकिन आप लोग ने ट्वेल्थ के बाद नहीं किया बल्कि पूरा ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, उसके बाद आप सीए रूट में आए। तो पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि ट्वेल्थ के बाद आपकी इच्छा नहीं हुई कि आप सीए में आ जाएं और क्यों नहीं आए आप? Direct Entry रूट आपने क्यों लिया? जैसे भी अपने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगे बेटा आप लोग।
सर मैं ट्वेल्थ के बाद करना चाहता था, पर कोविड नाइन्टीन के समय था उस वक्त, तो उस वक्त मेरे को इतना ये नहीं लगा कि ऑनलाइन क्लास ही लेना है, तो ऑनलाइन मेरे को उतना बनता नहीं था। तो मैं सोचा रहूँ तो कुछ मतलब कुछ तो करना था। तो मेरे दोस्त ने बोला चलो बीकॉम करते हैं साथ में, तो हमने साथ में बीकॉम किया और फिर तभी भी मेरा बीकॉम कर रहा था, तभी मन था कि सीए तो करना ही, तो मैं बीकॉम के साथ साथ सीए का भी प्रिपरेशन उस वक्त ही करता रहता था। तो मेरे को मतलब यहाँ पर आने के बाद तो उसका एडवांटेज रहा, जो मैं थोड़ा मोड़ा पढ़ा हुआ था, यहाँ पर जब टीचर मुझे पढ़ाते थे जो भी सर, बहुत आसानी मिलती थी कुछ भी समझने में, तो उसको मैं अच्छे से यहाँ पर लिख पाता था।
ओके, मतलब मेरे ख्याल से आप तीनों का कोविड बैच ही रहा होगा, तो रीज़न ऑलमोस्ट सेम होगा सबका।
Yes sir. Yes sir.
Okay okay okay, मतलब कहीं ना कहीं आप लोग ये चाहते थे कि ऑनलाइन क्लासेस की जगह फेस टू फेस क्लासेस ज़्यादा बेटर रहेगी।
Hmm.
अच्छा ये बताओ, जैसे आप लोग के मन में था कि ऑनलाइन के बजाय फेस टू फेस क्लास अच्छी रहेगी, तो आप अलग-अलग जगह से, आप तो छत्तीसगढ़ से, खैर बिहार से, उड़ीसा से आप लोग Raipur आए और आपने फेस टू फेस क्लास के द्वारा तैयारी की, तो आपको लगा कि रियल में फ़ायदा मिला फेस टू फेस क्लास का?
Hmm. Yes sir, face face to face class में ना सिर्फ पढ़ना ही रहता, उसके बाद दोस्तों का जो माहौल है, पढ़ाई का जो एक्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट होता है वो फेस टू फेस क्लासेस में होती है। तो फिर फेस टू फेस क्लासेस में ज़्यादा समझना आसान होता है जल्दी से।
मतलब एक इन्वायरमेंट अच्छा मिलता है कहीं ना कहीं,
यस सर, मतलब फुल फोकस हो के साथ, डिसिप्लिन के साथ पढ़ना फेस टू फेस क्लासेस में ही संभव होता है।
मतलब पढ़ना, मस्ती, और मेरे ख्याल से फेस टू फेस क्लास में एक एनर्जी बनी रहती है कहीं ना कहीं, और ऐसा नहीं लगता कि अपन कोई बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, क्योंकि बोथ ग्रुप की क्लासेस बड़ी हेक्टिक रहती है सीए में।
यस सर। हम्म। हम्म।
सीए में तो एक ही ग्रुप पास होना भी अपने आप में बड़ी बात होती है। तो आपने बोथ ग्रुप की तैयारी मतलब सुबह मेरे ख्याल से सात बजे से लेके शाम को छः साढ़े छः बजे तक क्लासेस थी आप लोग की।
सात बजे से। हाँ, स्टार्टिंग में सात बजे लगती है, उसके बाद छः।
अच्छा, एक क्वेश्चन मेरे मन में आ रहा है कि जो Direct Entry में जब आप ग्रेजुएशन करते हैं तो पढ़ाई इतनी तो होती नहीं है ग्रेजुएशन में, है ना, और सीए में आप आ गए तो अचानक से लेवल बदला होगा।
हम्म।
तो Direct Entry के जितने भी स्टूडेंट हैं, मतलब मैं चाहता हूँ कि ये जो Direct Entry रूट के जो बच्चे आते हैं उनको इस इंटरव्यू का इतना फ़ायदा मिले कि उनको हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर हो जाए।
Yes sir.
तो इसके बारे में क्या आपको लगता है कि कोई तकलीफ होती है सीए आने में? कई लोग हेजिटेट करते हैं, उनको लगता है कि बहुत बड़ा टफ कोर्स है, हमसे नहीं होगा। आपका क्या एक्सपीरियंस रहा तीनों का?
सर मेरे ख्याल से अगर कोई डायरेक्ट ग्रेजुएशन कर रहा है और अच्छे से पढ़ाई कर रहा है वो तीनों ईयर में, तो लगभग स्टार्टिंग में तो जो सिलेबस रहता है वो काफ़ी मिलता जुलता रहता है, तो फिर उसमें आपको फिर इतना मेहनत नहीं करना पड़ता यहाँ आने के बाद, तो फिर इसमें आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। लगभग सेम रहता है मोस्टली सिलेबस, और सीए तो अलग ही इसका स्टैंडर्ड है, तो फिर अपने से और फोर्स लगा के मेहनत करना पड़ता है, अच्छे से पढ़ाई करनी पड़ती है।
ओके, हाँ बेटा, आपका क्या व्यू है इस पे?
सर कहीं ना कहीं हम जब ग्रेजुएशन करते हैं तो हमारे बीकॉम में जो सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि कॉस्ट अकाउंटिंग हुई, टैक्सेशन हुआ, उन सब का हमको पहले से नॉलेज मिल जाता है बीकॉम के थ्रू। और वापस जब हम आके यहाँ पे उसी चीज़ को दोबारा पढ़ते हैं इंटरमीडिएट, तो हमको आइडिया होता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं, तो कैच करने में आसानी होती है, चीज़ें जल्दी हम पकड़ पाते हैं, उसमें ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं जाती। वही देखिए अगर जो नॉर्मली फाउंडेशन के थ्रू पढ़ते हैं उनके लिए न्यू सब्जेक्ट होते हैं, उनको एक बार समझने में टाइम जाता है। अब जैसे कि मैं यहाँ ज्वाइन किए थे, हम मैं अर्ली बर्ड से था, तब जो बच्चे थे फाउंडेशन वाले शुरू शुरू के क्लासेस में उनको बड़ा कंफ्यूजिंग लगता था, बट मेरे को मज़ा आता था शुरू के पहला एक मैंने बहुत एंजॉय किया क्लास में कि मतलब मेरे को सब समझ में आ रहा था और सारे बच्चे उस चीज़ में कंफ्यूज हो रहे थे।
अच्छा, मतलब रियल मायने में कोई ग्रेजुएशन को ठीक ठाक तरीके से करे तो उसको सीए में काफ़ी उसको आसानी रहती है।
जी सर, अगर बहुत फ़ायदा होगा।
हम्म।
ओके
मतलब अगर किसी ने ग्रेजुएशन के क्लासेस को अच्छे से अटेंड किया है तो उसको सीए करने में ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी। बस उसको इतना इंश्योर करना है कि वो ग्रेजुएशन में जो पढ़ाया जा रहा है सही से अपने क्लासेस लिए अच्छे से पढ़ के रखे, क्योंकि ग्रेजुएशन में कई लोग पढ़ाई में उतना ध्यान देते नहीं, वो क्लासेस ऐसे ही निकाल देते हैं। तो अगर उस केस में रहेगा तो थोड़ी दिक्कत आपको फेस करना पड़ सकता है, बट अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी।
ओके, मतलब वो बोलते हैं ना मेहनत कभी बेकार नहीं जाती।
बिल्कुल सर।
आपका क्या हुआ बेटा? किस
सर मैं मतलब कमजोरी बताना चाहूँगा, जब जो बीकॉम स्टूडेंट पास होता है ना, तो जो उसके आसपास दोस्त रहते हैं वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स आ रहते हैं, तो उसको बोलते हैं कि ये तो बीकॉम और सीए का सिलेबस एकदम सेम है, आसानी से कर लोगे। तो वो इसी खुशी में रहता है कि, और यहाँ CA-Inter में जब पढ़ाई करता है उतने अच्छे से नहीं करता, बोलता है मुझे तो ये पढ़ा हुआ है, लेकिन जब एग्ज़ाम फेस करता है तब देखता है लेवल एक्सपेक्टेशन जो थी उसकी एकदम हाई रहती है। तो मैं बोलूँगा कि उनको जो वहाँ पर से जो एक्सपेक्टेशन बना के आ रहे हैं, कोर्स एकदम सेम है, एकदम सेम नहीं रहता है, थोड़ा उनको एफर्ट यहाँ पर देना पड़ेगा। थोड़ा यहाँ पर उनकी जो बीकॉम की लेवल होती है थोड़ा कम रहती है, लेकिन सीए की थोड़ा हाई रहती है। जो आप पढ़े हो वहाँ पर से बस थोड़ा सा एक्सपेक्ट लगाएंगे अपना एफर्ट तो अच्छे से कर सकते हैं।
अच्छा ये बताओ, एक जनरल परसेप्शन जो मैं सुनता हूँ ना, नॉर्मली ग्रेजुएट वाले थोड़ा डरते हैं कि सीए बहुत टफ है, तो आपको क्या लगा, बहुत टफ है या एक कंसिस्टेंटली आप पढ़ाई करते रहो तो हो जाता है? क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए ट्वेल्थ के बाद जो सीए करता है उसमें मैच्योरिटी लेवल कम भी रहता है, Direct Entry के बाद देखा जाए तो एक मैच्योरिटी लेवल थोड़ा बढ़ जाता है। तो आपको क्या लगता है, मतलब टफ लगा कि क्या बोलना चाहोगे इस मैटर पे?
सर आप रेगुलर हो, कोई भी स्टूडेंट रेगुलर है, कंसिस्टेंसी है, तब वो कर सकता है। अपने आप पे बिलीफ होना चाहिए। अगर वो बिलीफ है उसके पास कि मैं कर लूँगा तो कर लूँगा, मान गया हार तो नहीं होगा, हार गया तो हार गया। मैं नवंबर दिसंबर जनवरी पूरी बीमार था, फिर भी मैंने जब से एक्सेल ज्वाइन किया एक भी दिन ऐसा क्लास नहीं है जो मैं छोड़ा नहीं हूँ। जितना बीमार था Attempt करता था, मतलब अपने पास नॉलेज रहना चाहिए। मेरे मैं सर राइटिंग जो स्पीड है ना थोड़ा स्लो है, तो मैं चाहता था कि जितने भी चीज़ें सबको एक्वायर कर लूँ, उसके बाद मेरे पास ऑप्शन होना चाहिए कि मुझे किसे छोड़ना है। सबसे पहले जब क्वेश्चन पेपर मिलता था तो मैं देखता था ज़्यादा मार्क्स के कौन से हैं और उसको मैं जल्दी कर सकता हूँ, तो इसके लिए मुझे ये आ, मतलब रेगुलर रहने का फ़ायदा मिला।
ओके बेटा कुलदीप, आपका जैसे मैं मार्क्स दे रहा हूँ, आपका ग्रुप वन में तीनों में आपका सिक्सटी एंड अबव है, Group to में भी आपका एक में सिक्सटी प्लस है, टोटल थ्री फिफ्टी फोर आपने स्कोर किया है।
Yes sir. Yes sir.
तो और आप हिंदी मीडियम के भी थे?
जी सर।
कई हिंदी मीडियम के बच्चे सीए में जब आते हैं तो बहुत उनको डर लगता है कि उनको इंग्लिश में पढ़ना पड़ता है, और आपका भी हिंदी मीडियम था तो आप पेपर हिंदी में दिए, इंग्लिश में दिए, टफ लगा क्या? एक आपकी कैसी जर्नी रही बताइए।
सर मेरा अभी तक पूरा ग्रेजुएशन तक तो मैं हिंदी मीडियम से ही पढ़ा हूँ। फ़र्स्ट टाइम यहाँ एक्सेल आके CA-Inter का मैंने इंग्लिश में किया है पूरा प्रिपरेशन, और मेरे ख्याल से एक्सेल में ही मैंने इतना ज़्यादा जाना है सीए को, और यहाँ पे मेरे को इस लेवल से पढ़ाया गया था कि मेरे को कोई इतना ज़्यादा परेशानी नहीं हुआ। जिस हिसाब से पूरा हिंदी में समझाते थे, बस आपको प्रेजेंटेशन करने का थोड़ा सा स्किल चाहिए, अगर वो आपके पास है तो फिर आप बिल्कुल हिंदी मीडियम वाले हैं तब भी इंग्लिश में अच्छा कर सकते हैं और अच्छे स्कोर ला सकते हैं।
मतलब हिंदी मीडियम वालों का ऐसा कोई बहुत डरने की जरूरत नहीं है?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं। और हमारे एक्सेल के टीचर्स तो <laughs> इस लेवल से पढ़ाते हैं कि ऐसा कभी आया नहीं कि हम लोग हिंदी मीडियम वाले हैं या इंग्लिश मीडियम वाले हैं।
बिल्कुल नहीं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं रही कभी।
नहीं नहीं नहीं।
बहुत बढ़िया। आ, अच्छा, ओवरऑल जो भी आपकी सक्सेस जर्नी है तो उसमें एक्सेल का क्या बेनिफिट आपको मिला, मतलब यहाँ के क्या सिस्टम है, किन किन चीज़ों ने आपको हेल्प किया फर्स्ट Attempt में निकालने के लिए?
सर एक्सेल में सबसे पहला बात तो ये है कि यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ चलता है, जिससे बीच में आपको पता चलता रहता है कि आप कहाँ पर पीछे हो रहे हैं, आपको कहाँ पर इम्प्रूव करना पड़ेगा अपने आप को। और शेड्यूल ये लोग भगाना भी जानते हैं और बीच बीच में कुछ कुछ <laughs> कुछ कुछ फंक्शन ऑर्गेनाइज करते रहते हैं, जिससे माइंड भी फ्रेश होता रहता है। जैसे जुनून हुआ था, वहाँ पे हम लोग मज़े मज़े में डांस भी किए और जीत भी गए। और वैसे ही बीच बीच में गरबा होता है, क्रिकेट का कार्यक्रम हुआ था पूरा गेम, तो जिस हिसाब से पढ़ाते हैं उस हिसाब से बीच बीच में माइंड फ्रेश भी कराते रहते हैं, जुम्बा वगैरह हुआ था। तो ये माहौल जो मिला उसमें तो मेरे ख्याल से <laughs>
तो ये क्या लगता है ज़रूरी है? मतलब हमको लगता है पूरा पढ़ते पढ़ते पूरा जो इंसान होता है ना पक जाता है, तो बीच बीच में थोड़ा एक बूस्टर।
जी सर, बहुत ज़रूरी है सर, बहुत ज़रूरी है। <laughs> उसके बिना पढ़ने में मज़ा नहीं आता। कैसे हम लोग मज़े मज़े में पास हो गए ऐसे इंटर पता भी नहीं चला।
आपका क्या व्यू बेटा?
सर एक्सेल का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस मतलब मेरे को लगा कि फेस टू फेस क्लासेस करना ही सबसे बेस्ट है, क्योंकि जब हम फेस टू फेस क्लासेस में बैठते हैं तो हमको एक एनवायरनमेंट मिलता है, हमारे आसपास सब पढ़ने वाले बच्चे दिखते हैं, हमको एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिल जाता है कि देख के भाई ये पढ़ रहा है तो मैं भी पढ़ सकता हूँ। अकेले जब हम ऑनलाइन बैठते हैं तो हमारे बैकलॉग्स क्रिएट हो जाते हैं, वो आखिरी तक एग्जाम डे तक भी बैकलॉग हमारा क्लियर नहीं हो पाता, और वो बैकलॉग जब रह जाता है तो अब पूरा अगर हम कोर्स ही नहीं पढ़े तो एग्ज़ाम कैसे देंगे। और जब फेस टू फेस पढ़ते हैं हमको डाउट क्लियरिंग सेशन मिल जाता है क्लासेस के बाद, तो हम जाके तुरंत सर क्लास पे डाउट पूछ लेते थे आपसे, कोई भी डाउट हुआ। और उसके बाद जब हमारे टेस्ट सीरीज़ वो तो सबसे बेस्ट, मतलब टेस्ट देना बहुत इंपॉर्टेंट था। एक टेस्ट, एक भी टेस्ट नहीं है जो मैं एक्सेल का मिस किया हूँ। और क्योंकि जो टेस्ट दिए, मतलब मैं देखा कई बच्चे टेस्ट के लिए मिस कर देते थे कि भाई मैं टेस्ट के लिए पढ़ा नहीं हूँ, क्या क्या दूंगा टेस्ट में। अब हम जो टेस्ट देते थे उसमें मार्क आते थे तो हमको पता चलता था कि हमारा कहाँ वीकनेस है, कहाँ हमको स्ट्रॉन्ग करना है। और जब हमारा एग्ज़ाम से पहले मॉक टेस्ट हुआ, मॉक टेस्ट बहुत बच्चों ने मिस किया, बट मॉक टेस्ट मेरा ऐसा था सर, मैं अप्रैल में दस दिन के लिए बहुत डिस्टर्ब हो गया था, मैं बिल्कुल नहीं पढ़ा दस दिन अप्रैल में। और पंद्रह तारीख को हमारा मॉक टेस्ट था, तो सिर्फ पाँच दिन मैं मॉक टेस्ट की तैयारी किया, तब मैं उम्मीद छोड़ दिया था कि मैं ग्रुप टू दूंगा, मैं सिर्फ ग्रुप वन के प्रिपरेशन कर रहा था। मॉक टेस्ट भी मैंने सिर्फ ग्रुप वन के दिए, और वो मॉक टेस्ट देने के बाद उसका रिजल्ट देख के मैं कॉन्फिडेंस है कि हाँ मैं मॉक टेस्ट के तीनों पेपर पास किया फर्स्ट ग्रुप के, सेकंड ग्रुप में नहीं दिया सर, मैं छोड़ दिया था उम्मीद। उसका रिजल्ट देख के मेरे को लगा कि मेरे से हो जाएगा। उसके बाद सर इक्कीस तारीख से लेकर तीस तारीख तक अप्रैल के दस दिन में मैं पूरा ग्रुप टू पढ़ा हूँ, सिर्फ दस दिन में प्रिपेयर करके ग्रुप टू मेरा क्लियर हुआ है सर।
बाप रे, बहुत बढ़िया।
मतलब सिर्फ दस दिन मैंने ग्रुप टू को दिया, मतलब मॉक टेस्ट से आया सर।
मतलब दस दिन केवल आपने ग्रुप टू की तैयारी किया और ये कॉन्फिडेंस है आपको मॉक टेस्ट से।
मतलब मैं ग्रुप टू उम्मीद छोड़ दिया था कि मैं ग्रुप टू दूंगा, मैं ऐसा था कि ग्रुप टू अब रजिस्टर कर लिया हूँ तो जाके एग्जाम में बैठने जाऊंगा, बट जब मैं मॉक टेस्ट दिया उसका रिजल्ट देखा कि मेरा ग्रुप वन में इतने अच्छे मार्क आए तो मैं कॉन्फिडेंस है कि मेरा ग्रुप वन तो हो जाएगा, मेरा स्ट्रॉन्ग हो चुका है।
क्या बात।
फिर मैंने ग्रुप टू की प्रिपरेशन में पूरा दम लगा दिया और दस दिन मैंने इतनी मेहनत सिर्फ ग्रुप टू में की, और उसके बाद जाके सर मेरा आज बहुत ग्रुप क्लियर करके बैठा हूँ यहाँ पे।
मतलब आज अगर हो सकता है कि आप गिव अप कर दिए होते,
अगर अगर मैं मॉक टेस्ट नहीं दिया होता तो सर आज मैं सिर्फ सिंगल ग्रुप क्लियर किया होता।
केवल एक ग्रुप की क्लियर किए होते। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ, अच्छा बेटा ये बताओ, जैसे आ, जो क्लासेस चलती है, क्लासेस के दौरान तीन सेगमेंट होते हैं, एक होता है क्लासेस के दौरान, एक होता है पीएल और एक होता है आफ्टर पीएल जिस दिन आप एग्जाम लिखते हैं। तो ये तीनों स्टेजेस में किन किन बातों को आपको विशेष मतलब आप आ, बोलना चाहेंगे कि जो ध्यान रखना चाहिए स्टूडेंट्स को?
सर क्लासेस के बीच में सबसे पहली बात कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। क्लास आपको मिस नहीं करनी है बिल्कुल, क्योंकि एक क्लास मिस हो गया, एक बैकलॉग के चलते आगे के पूरे क्लास डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो क्लासेस अगर आप कंसिस्टेंटली कर रहे हैं और अटेंटिवली बैठ रहे हैं क्लास में, सारे जो चीज़ें ध्यान से पढ़ाई, जो पढ़ाई जा रही है ध्यान से सुन रहे हैं और जाने के बाद एक बार उसको रिवाइज़ कर रहे हैं, एक बार तो आपका वहाँ पूरा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। दोबारा जब पीएल में पढ़ते हैं तो अपने आप याद आता है कि हाँ सर ने क्लास में वो बात हमको बताई थी, यहाँ पे वो हमको ट्रिक दिया था याद करने की, मेमोरी टेक्निक हमको मिली थी। तो जब हम पीएल में उसको दोबारा रिवाइज़ करते हैं तो और स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और एग्जाम से एक रात पहले बस हमको हमारे जो क्रिस्प नोट्स होते हैं कि एकदम ये पॉइंट तो देख के ही जाना है, वैसी चीज़ों को ध्यान से देख के जाना है। और वो अगर हमने परफेक्टली कर लिया तो फिर एग्जाम में अपने आप रिकॉल होता है। मतलब एक बार भले क्वेश्चन पेपर कितना भी टफ हो जाए, एक बार आप देख के ब्लैंक हो जाओगे, लेकिन जब क्वेश्चन पेपर में आंसर हम लिखने बैठते हैं तो याद आता है कि हाँ इस पॉइंट पे तो हमको वो बात बताई गई थी।
ओके, मतलब वो क्लास की चीज़ें याद रहती है।
क्लास की चीज़ें याद रहती है।
अच्छा, मैं नॉर्मली एक बच्चों का बहुत कॉमन एक डाउट रहता है कि सर हम लोग एक महीने क्या पढ़ाए थे पूरा भूल गए, ऐसा लगता है वॉश आउट हो गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। मतलब आप ये बोलना चाह रहे हैं अगर प्रॉपर क्लासेस
होता वो यस सर, वो मतलब हमको ऐसा फील होता है कि हम भूल गए हैं, लेकिन जब हम उस चीज़ को दोबारा देखते हैं तो अपने आप वो रिकॉल होना शुरू हो जाता है।
और एग्जाम के दिन याद आता है।
एग्जाम के दिन याद आता है।
ओके, मतलब कुल मिला के मेरे को आप लोग की जब जो बातों से समझ आ रहा है, क्लास सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको मिस नहीं करना चाहिए। वीकली टेस्ट का बहुत इंपॉर्टेंस है, मॉक टेस्ट आपका तो बहुत बेनिफिट आपने लिया उसका।
बहुत इंपॉर्टेंट है।
आ, और बेटा ये बताओ, जैसे आप लोग की जो भी मतलब इस जर्नी में, क्योंकि आपके कई और दोस्त हुए होंगे जो Direct Entry वाले होंगे, जो जिन्होंने कुछ चीज़ों को ध्यान नहीं दिया और हो सकता है उनका इस बार नहीं हुआ हो, तो स्पेशली Direct Entry वालों को मतलब आप क्या जो भी प्लस माइनस आपके दिमाग में क्या है, उनको लेकर क्या मैसेज देना चाहते हैं आप Direct Entry वालों को?
अब Direct Entry वालों को सर इतना कहना चाहेंगे कि अगर आप आते हो, वो एक तो अगर ऐसा नहीं फील करना चाहिए कि हम बहुत बड़े हो गए, सारे फाउंडेशन वाले हमसे छोटे छोटे, ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है सर।
अच्छा, एक ये भी, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। ओके,
मतलब कई लोग Direct Entry में आने से इसलिए डर जाते हैं कि मेरी एज अभी हो गई है बाईस साल, अब मैं आऊँगा यहाँ पे मेरे को तीन साल और लग जाएंगे, अब अगर क्लियर नहीं हुआ तो मैं छब्बीस सत्ताईस का हो जाऊँगा, तब तक क्लियर होगा नहीं होगा, वो सोच के लोग डर जाते हैं और ज्वाइन नहीं करते। तो एज को सोच के नहीं डरना चाहिए, क्योंकि अगर आप अगर आप में है कि आपको बनना है सीए, अगर आपके अंदर वो डेडिकेशन है तो फिर एज मैटर नहीं करता।
अच्छा,
एक बार आपने क्लियर कर लिया तो फिर आपका कोई एज ही नहीं देखता या कोई आपका Attempt नहीं पूछता।
करेक्ट करेक्ट, बिल्कुल सही बात। और फाउंडेशन से एग्जम्पशन मिल जाता है कहीं ना कहीं, देना ही नहीं पड़ता।
हाँ, फाउंडेशन हमको देना ही नहीं पड़ता पहली बात तो।
ओके, ठीक है। एक एक शेयर बेटा, अब बताइए आपको क्या लग रहा है Direct Entry वालों के लिए स्पेशली क्या बोलना चाहोगे?
सर सेम वही है सर, सबसे पहले तो आपको अपना एटीट्यूड चेंज करना पड़ेगा। जिस हिसाब से हम लोग कॉलेज में पढ़े रहते हैं, इससे कहीं ऊंचा है सीए का लेवल, तो फिर अपना एटीट्यूड बदलना पड़ेगा। और मेरे ख्याल से जितने भी लोग अगर Direct Entry के बाद अगर सीए चूज़ कर रहे हैं, मतलब उनके अंदर में ऑलरेडी ये डेडिकेशन है कि हाँ हम हमको सीए करना ही है, इतना सोच के वो लोग कर रहे हैं। मतलब आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन दिखाना पड़ेगा और फिर इजीली इजीली आपको CA-Inter पूरा सीए क्लियर हो ही जाएगा। और कभी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि जैसे राहुल ने बताया भी कि हम लोग बड़े हैं थोड़ा सा उम्र में, और फाउंडेशन वालों से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हमारे ग्रुप में तो मोस्टली फाउंडेशन वाले ही थे। तो फिर कभी ऐसा मन में अगर आया कि नहीं भाई मैं तो इंटर वाला हूँ, मैं तो कॉलेज वाला हूँ, मैं इससे कैसे पूछूँ, मैं इससे ज़्यादा जानता हूँ, आपको ये एटीट्यूड छोड़ना पड़ेगा। आपको छोटा बनकर उनसे भी बहुत कुछ सीखने पड़ेंगे, क्योंकि वो लोग फाउंडेशन से आते हैं तो फिर उनका बेस भी ज़्यादा स्ट्रांग रहता है।
बहुत बढ़िया।
और हम लोग तो ऑलरेडी हम लोग को लत लग लग ऐसे ऐसे मज़े मज़े में पढ़ने का आदत रहता है कॉलेज में, तो फिर आपको जहाँ से सीखना हो सके।
हम्म, मतलब एक हेजिटेशन नहीं रखना चाहिए कि दोनों मतलब एक क्लास में इंटरमीडिएट में ये भी इंटरमीडिएट में मैं भी इंटरमीडिएट में हूँ।
यस सर यस सर आप
और बिल्कुल सीखने के लिए तैयार रहना चाहिए।
हाँ हाँ जहाँ से हो सके वहाँ से आपको सीखना पड़ेगा। और मोस्टली मैं तो अपने छोटे मतलब एज में छोटे लेकिन वो फाउंडेशन वाले ज़्यादा ज़्यादा नॉलेजेबल लोग थे तो उनसे ज़्यादा सीखा हूँ मैं तो।
अच्छा आप बताओ बेटा।
Yes.
सर मैं बोलना चाहूँगा ईगो प्रॉब्लम जो है उसको ख़त्म करना होगा। मतलब यहाँ पर भी हम पढ़ते थे तो ग्रेजुएशन वाले अपना ग्रुप अलग बना दिए, फाउंडेशन वाले अपना अलग ग्रुप बना दिए। सबको अगर सब साथ मिल के पढ़े तो ज़्यादा बेटर कर सकते हैं। ऐसे ग्रुप बना के ऐसे चलने से नहीं होगा। जितने भी टीचर पढ़ा रहे हैं उनकी बातें को हर बार सुनते रहना। कॉलेज में ये थी कि जो स्टूडेंट रहते हैं ना उतना सुनते नहीं है टीचर। यहाँ पर आ रहे हो तो सारे क्लास को अटेंड करना चाहिए, तब जाके वो क्लियर कर पाएंगे उनको ईगो।
और उसके बाद जो खुशी मिलती है पास होने के बाद वो तो एकदम अद्भुत रहती है ना।
वो तो अलग खुशी है सर। Yes sir.
कोई मतलब घर वालों की जो खुशी होगी जो आप लोग को जो कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ होगा आप लोग का।
सर जो मेहनत करके इतने समय से जो मेहनत लगा वो लगता है कुछ रिजल्ट आया उसका। अगर इतना मेहनत करने के बाद भी कुछ रिजल्ट नहीं आता तब लगता है कुछ किए ही नहीं है।
ओके। तो मेरे ख्याल से बेटा आप लोगों ने बहुत अच्छे से अपनी पूरी बातें रखी। तो जो भी Direct Entry वाले स्टूडेंट हैं वो इनको मतलब ये आप लोग एक्चुअल में अब रोल मॉडल बन गए हैं।
Yes.
फर्स्ट Attempt में बोध रूप निकालना और बहुत बहुत बधाई हो आप लोग के लिए। सीए फाइनल के लिए best wishes
Thank you so much sir.
Thank you sir.
Articleship अब आपकी स्टार्ट होगी उसके लिए best wishes.
Thank you sir.
Thank you sir.
Okay thank you.